My name is Javir Singh. I am working in Delhi Police. January के first week में मेरे को बहुत ज़्यादा weakness महसुस होने लगी. सीडिया चड़ता था, बहुत ज़्यादा सास चड़ जाता था. ज़्यादा पहले में बारकिंग करता था, बहुत exercise करता था. लेकिन अब नहीं कर पा था, थोड़ा सा चलता था, तभी मेरे को बहुत तेज सास चड़ जाती थी. उन्हें जनवरी से बार-बार शरीर में खून की कमी हो रही थी. उन्होंने कहीं जगें पर दिखाया, उसके बाद जून में उनका डाइगनोसिस बना, जब ये पाया गया कि उनकी छोटी आत में एक ट्यूमर था, कैंसर, और जब उनका further evaluation किया गया, तो उसमें पाया गया कि वो कैंसर फैल के लिवर में और शायर पेट के निचले हिस्से में भी फैला हुआ है, इनकी सारी बीमारी को देखते हुए, डॉक्टर सर्जन राजपरोहित द्वारा उनकी कीमोथेरपी की गई, मैक्स हॉस्पिटल वहिशाली में, जिससे उनको काफी तबियत में अराम हुआ, ब्लीडिंग रुग गई, और आगे ब्लड की ट्रास्फ जिससे की पेट के अंदर छोटी-छोटी फैली हुई बीमारी को कीमोथेरपी से किल किया जाता है, ओपरेशन के दौरान, ये एक नई तकनीक है, जिसको डिसाइड हुआ कि इनमें यूज करके इनको फैदा हो सकता है, पूरी सरजरी होने के बाए, डॉक्ट साब से बात जिससे पेट के अंदर फैली भी बीमारी यानि इवन मेटास्टाटिक डिजीज को भी ट्रीट करके क्योर किया जा सकता है, जिससे पेशन को काफी फैदा होता है। कि इसमाल करता हुए हमने होस्पिटल आने में दरनी लगे, मैक्स में तो. सर्विस इज वेरी गूड मैक्स होस्पिटल बैसा.